नमस्कार दोस्तों, मैं द्रौपदी नंदा। मैं आज बात कर रही हूँ कि यम के दीपक की। तो दोस्तों, कुछ लोग धनतेरस के दिन जलाते हैं और नरक चौदस के दिन भी जलाते हैं। तो देखिए, मैं बत्ती दिखा दे रही हूँ। इस तरह से अलग अलग बत्तियाँ लेना चाहिए, एक बत्ती को दोनों साइड से नहीं जलानी चाहिए। तो दोस्तों, ये दीपक जलाने का यह महत्व है कि यमराज के लिए हम ये दीपक जलाते हैं। और जैसे किसी की भी अकाल मृत्यु हो या कुछ भी हो, तो ये गहना जेवर जो धनतेरस के दिन चढ़ाते हैं हम, तो उसकी चकाचौंध से यम देवता अपने घर के अंदर प्रवेश नहीं करते और हमारे घर की सुरक्षा होती है। इस प्रकार से घर के दक्षिण दिशा में ये दिया जलानी चाहिए। तो सबसे पहले हम इस तरह से रंगोली से चौक पूर लें और थोड़ा सा इसमें हम चावल डालेंगे और यहाँ पर दीपक को प्रज्वलित करके रखेंगे और यहाँ पर बैठकर हम प्रार्थना करेंगे कि हे यम देवता, हमारे घर के अंदर किसी भी निगेटिविटी प्रवेश ना हो और हमारे घर की सुरक्षा हो, क्योंकि यम देवता को मृत्यु के देवता माना जाता है। यम महाराज किसी के घर में प्रवेश होते हैं तो वो शुभ नहीं होता है। इस प्रकार से अपने घर के लोगों की लंबी आयु बढ़ती है और अपने घर की सुरक्षा भी होती है और किसी भी प्रकार से नेगेटिविटी घर के अंदर नहीं पहुंचती। इस प्रकार से यम के दीपक का महत्व है। अगर धनतेरस के दिन नहीं जलाते हैं तो धनतेरस के दूसरे दिन भी यह दिया जलाया जाता है, जिसको हम नरक चौदस के नाम से जानते हैं। तो इस प्रकार से ये नरक चौदस के दिन भी ये दीपक जला देना चाहिए। तो दोस्तों, मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों में भी साझा कीजिएगा और जो लोग नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा, क्योंकि अगला वीडियो मेरा दिवाली पूजा का रहेगा और बहुत अच्छे से मैं आप लोगों को दिवाली पूजा का वीडियो दिखाने वाली हूँ। तो चलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के लिए। नमस्कार, धन्यवाद। हैप्पी दिवाली।